हेलो गाइस, आप सभी लोगों का technical Majid YouTube चैनल बहुत बहुत स्वागत करता हूं और मैं माजिद महफूज। दोस्तों आज की स्टूडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप कैसे अपने वीडियो में ibutton या फिर end screen कैसे लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पहले हमें ibutton और end screen लगाना बहुत आसान था क्योंकि हमें जाके क्लासिक वर्जन में से सारी चीज़ें लगानी होती थी और क्लासिक वर्जन में सारी चीज़ें सिंपल होती थी, वहाँ पर हम बहुत आसानी से लगा सकते थे। बट दोस्तों दो या तीन महीने से लगभग जो कि क्लासिक वर्जन को हमेशा हमेशा के लिए छुट्टी कर दी गई, मतलब कि हटा दिया गया। तो इस तो इस टाइम दिक्कत ये आ रही है, बहुत से जो जो लोग जो छोटे यूट्यूबर या फिर जो भी यूट्यूबर यूट्यूब पर वीडियो बनाते हैं, उनका क्वेश्चन ये है कि हम जो है कि ibutton और end screen का यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो कैसे हम अपनी वीडियो में end screen या फिर ibutton लगाएं। दोस्तों जैसे कि आप लोग बहुत सारे यूट्यूबर्स को देखते हैं, वो कहते हैं कि मैं ये वीडियो ibutton में दे दूंगा, end screen में दे दूंगा। जैसे मैंने खुद ही अपनी अगली वीडियो में कहा कि मैं ये वीडियो ibutton में दे दूंगा या फिर end screen में दे दूंगा, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों मैंने वो वीडियो कहने के बाद मैं वो वो वीडियो कैसे लगाता हूँ, वो ibutton में या फिर कुछ भी देना हो या फिर वो ibutton में कोई वीडियो देनी है तो मैं कैसे देता हूँ, इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा। तो दोस्तों दोस्तों यदि आप लोग भी ibutton और end screen का यूज़ नहीं कर पा रहे हैं तो ये वीडियो देखकर आप बहुत आसानी से ibutton और end screen का यूज़ कर पाएंगे, मतलब कि अपनी वीडियो में लगा पाएंगे। तो दोस्तों यदि आप लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सब लोग देख रहे हैं, मैं आ चुका अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो दोस्तों जिस भी वीडियो में आपको ibutton या फिर end screen लगाना है तो आपको उस वीडियो में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना, आपको अपने लोगों का जो चैनल उस पर क्लिक कर देना है। तो मैं भी सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर तीसरे ऑप्शन पर आप लोगों को मिल जाएगा यूट्यूब स्टूडियो, ठीक है। तो सिंपली हमें यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जो यहाँ पर यूट्यूब स्टूडियो बीटा है, मतलब कि चैनल का जो डैशबोर्ड है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जो है कि ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका चैनल का नेम रहेगा, यहाँ पर कुछ इस प्रकार से डैशबोर्ड रहेंगे आपका, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करनी है और यहाँ पर आप लोग दो तीन चीज़ देखेंगे, जैसे कि यहाँ पर लिखा हो डैशबोर्ड, वीडियो, प्लेलिस्ट, एनालिटिक्स, ठीक है। तो आप लोगों को वीडियो में जाना है, ठीक है। तो सिंपली दूसरे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना, क्योंकि हमें जाना है वीडियो में और हमें किसी भी वीडियो में ibutton या फिर end screen लगाना है। दोस्तों उसके बाद जैसे ही आप वीडियो पर क्लिक करेंगे आपकी सारी वीडियो यहाँ पर आ जाएगी। तो मान लीजिए मुझे लगाना है इस वीडियो में ibutton, तो जिस भी वीडियो में आपको ibutton लगाना है तो उस वीडियो में जाना है। जैसे कि मैं यहाँ पर जा रहा हूँ तो यहाँ पर आप लोगों को दो तीन दो तीन ऑप्शन दिखेंगे, जैसे कि कमेंट्स, एनालिटिक्स और दूसरा है पेंसिल का ऑप्शन रहेगा जिसमें लिखा होगा डिटेल्स, ठीक है। तो हमें सिंपली पेंसिल वाले जो ऑप्शन उस पर क्लिक करना, जो पेंसिल का आइकन बना होगा उसी पर हमें क्लिक करना है, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर टाइटल, डिस्क्रिप्शन कुछ इस प्रकार से। तो अब आप लोगों को क्या करना, आप लोगों को स्क्रॉल करना, ठीक है।
स्क्रॉल करके सिंपली नीचे आना है। तो नीचे आने के बाद आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगा end screen और कार्ड, मतलब ये जो कार्ड है वो ibutton, जैसे कि हम लोग कहते हैं कि मैं ये वीडियो ibutton में दे दूंगा, तो ये सिंपली यह कार्ड है। तो हम कार्ड में तो मैं एक एक करके यहाँ पर बता देता हूँ कि आप कैसे लगाएंगे। तो सिंपली मैं पहले कार्ड की बात कर लेता हूँ। तो आप लोगों को जिस भी लगाना है वहाँ पर लगा सकते हैं, जिस भी लगाना, जैसे मतलब कि कार्ड में या फिर end screen में। तो सिंपली मैं चला जाता हूँ ibutton में लगा देता हूँ, मतलब कि कार्ड में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कार्ड पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों कुछ इस प्रकार से एक नए टैब में आपकी जो वीडियो है, जिस वीडियो में आप लगाना चाहते हैं वो ओपन हो जाएगी। जैसे कि मैं इस वीडियो में लगाना चाहता हूं तो यहाँ पर ये वीडियो मेरी आ चुकी है। अब बात करते हैं आप कैसे किसी भी वीडियो को ibutton में लगा सकते हैं। तो लगाने का तरीका ये है कि मान लीजिए आपको जहाँ भी लगाना है आप यहाँ से चले जाएँ या फिर इसको जो ये है इसको स्क्रॉल कर लें, ठीक है। तो मान लीजिए मुझे लगाना है तीन मिनट के बाद, तो ठीक है, यहाँ पर एक वीडियो मान लीजिए मुझे लगाना है, तो सिंपली यहाँ पर एक वीडियो मुझे लगाना है, ठीक है। तो मैं सिंपली यहाँ पर लिखा होगा ऐड कार्ड, तो ऐड कार्ड पर मैं क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों दो लगभग तीन चार ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे कि वीडियो और प्लेलिस्ट पहला ऑप्शन, दूसरा है चैनल, तीसरा है पोल, चौथा है लिंक। मैं चारों का ऑप्शन एक एक करके आप लोगों को बता देता हूँ। तो दोस्तों जो पहले का ऑप्शन है वीडियो एंड प्लेलिस्ट, मतलब ये कि आप अपने ibutton में वीडियो या फिर किसी भी प्लेलिस्ट को आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं पहले वो आप लोगों को करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मान लीजिए आपको वीडियो लगानी है तो सिंपली आपको क्रिएट उसके आगे लिखा होगा, तो क्रिएट पर लिख कर आप यहाँ से भी जिस वीडियो को लगाना चाहते हैं यहाँ पर आपकी सारी जो वीडियो है वो आ जाएगी, ठीक है। तो मान लीजिए मैं एक वीडियो को चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पर क्रिएट कार्ड पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये जो मेरी वीडियो वो यहाँ पर इस जब आप वीडियो देखेंगे तो जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर जो है कि कार्ड वाला ऑप्शन आ जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो सिंपली इस वीडियो पर आप पहुँच जाएंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरे की, ठीक है। अब जैसे दो दूसरा ऑप्शन ये चैनल, मतलब ये कि आप अपने चैनल का लिंक यहाँ पर दे सकते हैं प्रमोशन के लिए, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है प्रमोट अनदर चैनल, या फिर आप अपने भी चैनल का दे सकते हैं या फिर किसी दूसरे चैनल का भी लिंक यहाँ पर दे सकते हैं। अब तीसरे की बात कर लेते हैं जो लिखा हुआ है पोल, ठीक है। तो पोल में आप जैसे भी कुछ अपने जो सब्सक्राइबर हैं, जो यूज़र हैं, उनसे आप कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जैसे मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे कि आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ पर मैं आप लोगों से कुछ क्वेश्चन कर सकता हूँ कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो जब आप ये क्वेश्चन देखेंगे तो यहाँ पर मैं दो ऑप्शन लिख देता हूँ, जैसे कि अच्छी लगी, फिर इसके नीचे लिख देता हूँ कि अच्छी नहीं लगी, ठीक ठीक है, कुछ इस प्रकार से। अगर आप एक और दो तीन ऑप्शन जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ होगा ऐड अनदर चॉइस, ठीक है। तो सिंपली इस पर कह के और चॉइस कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पर मुझे दो ही की ज़रूरत है, तो सिंपली मैं यहाँ पर दो कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्रिएट कार्ड लिखा होगा, सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे तो ये दो जो दोस्तों चीज़ है वो ऐड हो जाएगी। मतलब जब आप इस स्थान पर पहुंचेंगे, मतलब दो मिनट के दो मिनट दस सेकंड पे यहाँ पर कुछ दो मिनट उनतीस सेकंड पर जब आप यहाँ पर पहुँचेंगे तो ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर ibutton में पूछा जाएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अच्छी लगी और अच्छी नहीं लगी दो ऑप्शन मिलेगा, तो आप उस उस पर क्लिक करके आप अपना जो है राय उसको दे सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप कुछ इस प्रकार से अपने वीडियो में ibutton जैसे कि वीडियो या फिर कुछ पोल या फिर कुछ भी चैनल आसानी से दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ibutton का काम खत्म हो चुका है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं end screen में। जैसे कि बहुत से लोग कहते हैं कि मैं end screen में ये वीडियो दे दूंगा, या बहुत से लोग जब अब वीडियो खत्म होने वाली होती है तो वहाँ पर बहुत सारे वीडियो लगाए रहते हैं, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं वो वीडियो कैसे लगाते हैं। तो सिंपली मैं चलता हूँ end screen को नए टाइम में ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे ही आप end screen पर क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप बॉक्स आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस प्रकार से एक पॉपअप बॉक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अब हमें कि end screen में लगाना है, तो end screen का यहाँ पर फॉर्मेट कुछ पहले से ही जो कि यूट्यूब स्टूडियो बीटा में कुछ अच्छी तरीके से फॉर्मेट करके यहाँ पर बताया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इम्पोर्टेंट फ्रॉम वीडियो, मतलब ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट फ्रॉम लेटेस्ट वीडियो, मतलब कि जो कि आपकी लेटेस्ट वीडियो वो यहाँ पर आ जाएगी, उसके बाद चैनल आ जाएगा कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पर जो ये फॉर्मेट है मतलब ये कुछ इस प्रकार से में इसमें एक वीडियो आएगी और एक आपका चैनल आएगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से फॉर्मेट आप कुछ कोई भी चूज़ करके यहाँ पर लगा सकते हैं। जैसे कि इसकी मैं बात करूँ तो यहाँ पर वन प्लेलिस्ट और एक सब्सक्राइबर का मतलब कि एक यूट्यूब चैनल आएगा, मतलब आपकी जो एक प्लेलिस्ट है रहेगी ये यहाँ पर आ जाएगी अपने आप, और यहाँ पर एक आ जाएगा, ठीक। आप अपने हिसाब से चूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर सिंपली दो वीडियो आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दो वीडियो वाला चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं अपने जो end screen में यहाँ पर दो वीडियो को ही लगा लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अपने आप से देखिए यहाँ पर ले लिया है वीडियो बेस्ट फॉर व्यूअर, मतलब कि जो वीडियो पे ज़्यादा व्यू आया वो अपने आप यहाँ पर ले लिया है। तो अगर मैं इसको चाहूँ तो एडिट यहाँ पर कर सकता हूँ, अपनी मर्ज़ी से कुछ भी लगा सकता हूँ। तो अगर मुझे भी कोई भी, अगर मान लीजिए मुझे किसी किसी की मर्ज़ी से नहीं लगाना, मुझे खुद की वीडियो को लगाना है, मान लीजिए कोई दूसरी वीडियो लगाना है, तो यहाँ पर आप लोगों को नीचे एक ऑप्शन मिलेगा चूज़ स्पेसिफाई वीडियो, ठीक है। तो सिंपली हमें इस पर क्लिक कर लेना, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपकी सारी वीडियो आ जाएगी। आप यहाँ से कुछ भी जो आपकी मर्ज़ी आप यहाँ से लगा सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए मैं ये वीडियो चूज़ कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर ये वीडियो लग गई है, ठीक है। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर पहले बेस्ट व्यूअर थे जो कि सबसे ज़्यादा व्यू थे वहाँ पर अपने आप लग गई थी, बट जैसे मैंने कस्टमाइज़ किया ये वे वीडियो लग चुकी है, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ये दो, जो दूसरी वीडियो यहाँ पर लिखा हुआ है मोस्ट रिसेंट अपलोड, ठीक, मतलब कि जो अभी अपलोड हुई है वे वीडियो, ठीक है। तो सिंपली मैं इसको भी कोई वीडियो यहाँ पर चूज़ स्पेसिफाई वीडियो करके कोई दूसरी वीडियो लगा देता हूँ, ठीक है। तो मैं कुछ भी यहाँ पर वीडियो लगा देता हूँ।
लगाने के बाद दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर आप इसको थोड़ा सा भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। कस्टमाइज़ करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको सेव की बटन दिखेगी, तो कुछ इस प्रकार से आप सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से अपने आप अपने वीडियो में ibutton या फिर end screen बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो जब आप वीडियो प्ले करेंगे तो आपकी जो end screen जैसे लास्ट स्टेप पर पहुँचेंगे तो ये जो वीडियो मैंने दोनों लगाई वो आ जाएगी। तो दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं यूट्यूब से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।